बॉजन गर्ल्स आपका स्वागत है कॉमर्सी पार्ट शाला पे और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं मैं बात करने वाला हूँ आज मैथर्ड्स ओफ रिसर्च के बारे में जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉफिक है एक्जामिनेशन के पॉइंट पॉ सारे टॉपिक्स को एक ही साथ कवर करने की कोशिच करने वाला हूँ ठीक है तो स्टार्ट करते हैं फिर वीडियो उसके पहले कहना चाहूंगो कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकर दबादो ताकि आपको मेरे वीड करने बीडियो प्रसेरच के एंड में आपको प्रवाइड कराना रहता है अज़रे सर्च अपको मन में जो क्विश्चन से उसको सॉल्व करना है आपको विद रहल पर शेरच फर दिस परकर अब बैस्टिगेटे और इसी परपेस के लिए जो रिसेर्चर होता है वो क्या कर करता है जो डेटा वह हुए घरशुचा साथ रिएंस काम करता है कि उसने जो एंसर दिया है वह उसका पुरूफ क्या है वही जो डेटा है वही इसका विदेंस होगा पूप होगा the procedures adopted for our planning the same are described in the literature as methods of research and approaches to research, ठीक है ना, अब जो ये method का इस्तेमाल करेगा उन सारी data को कट्टा करने के लिए उसी को हम लोग method of research या फिर approaches to research के बारे में समझ रहे हैं, मतलब वही चीज है in fact, they are broad methods used to collect the data, these methods are as follows ये जो methods है, ये बहुत ही बड़े methods है और इन ही को हम एक एक करके करने वाले हैं सबसे पहला है survey method, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ पहले इन सब के बारे में, survey method का मतलब क्या होता है, survey का मतलब होता है आपको physically आप जाकर के survey कर रहे हो suppose आपको ये पता करना है कि एक locality में दस लोग रहते हैं suppose उस दस लोग एक घर में कौन सी चाय बनती है तो किस चाय का demand उसके बगल, उसके उस महलने में जो दुकान है उस महलने में जो शॉप है उस शॉप वाले के पास कौन सी वाली चाय ज़्यादा बिकेगी मैं बहुत ही छोटे लेवल पर एक एक एक्जेंपल देने की कोशिच कर रहा हूँ हाला कि बड़ा area ले सकते हैं है ना, तो कौन सी चाय लोग जहाँ पीना पसंद करते हैं तो सपोस्थ आप दुकान खोलने वाले हो वहां पे और आपको पता करना है कि भई जो लोग चाय ज्यादा परे पीना पसंद करते हैं तो दुकान दार मुल्ले में घुमेंगा जब घर जाएगा उसे पूछेगा कि आपको कौन सा चाय पीना पसंद है बताइए मुझे तो बटाएंगे ठीक है मुझे ताज जो है वो पसंद है ठीक है किसी ने कहा सब्स मुझे ब्रुकबर्ण पसंद है तो सर्वे मैथट में क्या हो रहा है कि आप हर एक आदमी के पास जा रहे हो और उनसे जो है उनका इंफोमिशन इकट्टा कर रहे हो और उसके अकॉर्डिंग जो है फायदा उठा रहे हो सब्स पता चला कि 10 में से तो फिजिकली करना तो है बट यहां पर अब्जर्वेशन आपको किया जाएगा आप अब्जर्व करोगे चीजों को और उसके बेसिस पर आपका रिसर्च जो है वो काम करेगा ठीक है ना केस मैथर्ड केस मैथर्ड में क्या होता है यहां पर कोई भी जो प्रिविएस केसे उस चीज से रिलेटेड उसके उपर एक तरिके से रिजर्च किया है एक टापिक है जिसको लेकरória कि साल पहले उसे जॉस पर आप रिसर्च करने वाले हो तो इन वाम करेने अब्भ दाटर द्ध यस ज leben करें ने वाले हों ना वह ऑः आपके लिए काफ़ी जाए है हेलप र नहीं सोचा कि अगर मैं ऐसा करूंगा तो situation जो है वो कुछ change हो सकता था कुछ different हो सकता थो in that case you are doing experiments with your workings activities है ना आप अपने activities में experiment कर रहे हो so that that will be called experimental method पाचवा है historical method ऐसा method जहां पर history का history नहीं मतलब होता है compare करना एक चीज को दूसरे के साथ compare करना और compare करने के बाद आपको जो data निकल करके आएगा वो जो data होगा वो comparative method के through with the help of comparative method you have gathered those data तो से हम कहेंगे comparative method जहां पर आप compare करते हो तो इनी सारी methods को make it करके अब ही हम बात करने वाले हैं बहुत लंबा लंबा lecture मैं नहीं करने वाला इसको survey method के बारे मैं आपको समझा जाता है और examination में आपसे पूछा गया यह अगर 15-20 marks में आपसे पूछा गया तो survey method का जो यह पहला जो आप 6-7 line देख रहे हो अगर आप इतना भी लिख देते हो इस सरीके सगर के टोटल 6 method है अगर आपने इतना भी लिख दिया तो आपको आसानी से marks मिल जाएंगे पर कोशिच करना ज्याता सर ज्यादा लिखने का जितना आप लेक पाओ पर फिलहाल मैं अगर यह सफिसेंट लगा तो ठीक है ने तो मैं थोड़ा सा ओर आगे बढ़ा बताने की कोशच करोंगा हर एक method में ठीक है तो survey method के बारे में पढ़ देते हैं the dictionary meaning of survey is to oversee, to look over, to study, to systematically investigate, ठीक है ना? सर्वेस्ट जो research उसका इस्तमाल जो है sometimes large study group के लिए भी किया जाता है और sometimes small populations के लिए भी किया जाता है मतलब दोनों तरह के population के case में survey method का इस्तमाल किया जा सकता है it is a fact finding survey, mostly empirical problems are investigated by this approach तो यहां पी जो empirical problems होते हैं, जो थोड़े से बड़े problems होते हैं उनको investigate करने के लिए इस approach के इस्तमाल किया जाता है it is a critical inspection to gather information often a study of an area with respect to a certain conditions or its prevalence for example a marketing survey, a household survey, all India, rural credit survey तो यह कुछ examples दिये गया है जसका इस्तमाल जो है लोग करते है government करवाती है, यह सारे surveys, marketing survey आप कर सकते हो, जैसे कि मैंने चायक वाला example दिया था household survey आप कर सकते हो, जैसे कि आपको पता है कि हर 11 साल बाद जो है एक survey होता है जैसे हम NPR कहते है, National Population Register, जहां पे हर एक वैक्ति का जो है सर्वे कर रहे हो, okay, so this is what, what it is, survey is a very popular branch of social science research, social science research जब भी क्या जाता है, तो survey जो है उसका एक बहुत ही important और very popular branch है, okay, survey research has developed as a separate research entity, activity, along with the development and improvement of the sampling sampling procedures, जो sampling procedures होते हैं, उनका भी development और improvement इसमें इस research में किया जाता है, और यह बहुत ही popular branch है, social science का, okay, sample surveys are very popular nowadays, as a matter of fact, sample survey has become synonymous with survey, है ना, यह इतना यादा popular हो गया है अभी कि समय में, कि sample survey को as a survey भी समझा जाता है, अगर आप survey कर रहे हो, इसका मतलब आप sample survey कर रहे हो, okay, so it is like, दोनों जो हैं, जो चीजें हैं, वो synonyms हो गई है, for example, see the following definition, यहाँ पर definition देखो, black and champion के दवारा, और Fred and Curlinger के दवारा, यह दो definitions दिए गए गए, सबसे पहला देख लेता है, जो कि black and champion के दवारा कहा गया है, Specifications of Procedures for gathering information about a large number of people by collecting information from a view of them, okay, तो यहाँ पर आप Specifications of Procedures का इस्तमाल करते हुए, gather कर रहे हो information को, जो कि एक large number of people का group है, वहाँ से, by collecting information from a few of them, ठीक है, आप इकटा कर रहे हो, जानकारी कुछ ही लोगों के से ले करके, लेकिन आप उसको apply कर रहे हो, पूरे population के ऊपर, ठीक बहतरीन है, कि आप कम लोगों के डेटा को collect करके भी, large number of people के information को gather कर सकते हो, survey research को, Fred and Kerlinger ने कहा कथा, studying samples chosen from the populations to discover the relative incidence, distribution and interrelations of sociological and physiological, psychological variables, ठीक है न, तो studying, यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो आप simple research के इस्तमाल कर रहे हो, survey research का दो इस्तमाल कर रहे हो, populations का, वो यहाँ पर आप different different चीज़ें discover करने की कोशिच करते हो, जैसे कि relative incidence क्या होगा, distribution क्या होगा, interrelations जो है इन सारे चीज़ों के बीच में, मतलब sociological और psychological variables, उनके features of survey method, मैं इसको भी read out नहीं कर रहा हो, क्योंकि examination में आपको survey method लिखना है, survey method का features अगर आप से पूछ दिया, suppose आप से यह पूछा गया, कि what do you mean by survey method and explain its features, तो फिर बात अलग है, बट अगर आप से यह पूछा गया, कि what are the methods of research and explain every one of them, तो इस case में जो है, आपको features लिखने के जाएगा, साथ points है, अगला चलते हैं, अगला method है, observation method, okay, observation means seeing or viewing, it is not a casual but systematic viewing, ठीक है, observation means, observation का मतलब होता है, किसी चीज़ को देखना, seeing, viewing, दोनों सेमी है, it is not a casual, यह जो है, कोई casual देखना नहीं होता, बटा systematic viewing, आप सपोस्स सारा दीन बैठ करके किसी के activity को watch कर रहे, observe करने क कर रहे, तो उसे हम कहेंगे, systematic viewing, आपका जो है, planning के तहर चीज़ें काम कर रहे है, और ऐसे भी हम मैं किसी को observe करूंगा, तो उसको observation method थोड़ी बोलेंगे, क्योंकि हम research थोड़ी कर रहे है, research जब ही करेंगे, तो वो systematic होगा, है न, कि मैंने देखा कि सुभा 6 से 12 उसने क्या क for the specific study, अब यह definition है, जिसको आप लिख सकते हो examination में, observation अगर आप से पूछा गया, observation का definition है, यह लिख सकते हो कि यह systematic viewing of specific phenomenon है, किसी एक specific phenomenon को check करने के लिए, आप जो है systematic viewing कर रहे हो, और यहाँ पर आपने proper setting करके रखी हुई है, ताकि आपको जो information मिले वो आपका gather, जो information है वो for the specific study, यह जो specific phenomenon है, वह ही आपका specific study है, observation is a method of scientific inquiry, observation जो होता है, यह method होता है, scientific inquiry का, if you observe a person or an event or a situation or an incident, the body of the knowledge of the various sciences, such as biology, physiology, astronomy, sociology, anthropology, etc has been built upon essentialities for systematic observation, यह तो सारी चीज़े मैंने अभी आपको गिन कर के बताई है, physiology, biology, astronomy, sociology, psychology, anthropology, यह सारी के सारी चीज़ें जो है, यह तयार हुई है, सदियों से एक systematic observation के उपर ही, है न, अचानक से आपके, आप college में गए और आपको psychology पढ़ने के लिए दे रही आ गया है, फिर आपको psychology में interest है, तो वो अचानक से तयार नहीं हुआ है, सदियों इसके उप पर जो है तरीके सा observation हुआ है, चीज़ों को डेवलब किया गया है, चीज़ों को अच्छे तरीके से, जो चीज़ें वो लोग information उनको मिलती है, उसको डेवलब किया रहता है, तब जाकर कि यह एक subject बनता है, okay, observation is also useful in social and business sciences for gathering information and conceptualizing, the same, जो मैं कह रहा था, for example, what is the lifestyle of a tribal, किसी भी tribal का क्या lifestyle होता है, how are the marketing activities taking place in regulated markets, regulated market में marketing activities किस तरीके से होती है, यह वो सारी चीज़ें हैं, जो कि आप observation method के तूरू, चाहिए जान कर दिया है, तक कर सकते हो, आपको बस observe करना है, चीज़ों को कि market में किस तरीके से वो काम कर रहा है, how will the investment activities be done in the stock exchange markets, किसी भी stock exchange market में किस किस तरीके से investment activities की जाती है, यहां से पता चल जाएगा आपको, how are proceedings taking place in the Indian Parliament or assemblies, यह भी एक observation method है, जहां पर यह आप observe करने की कोश्च करो कि किस तरीके से Indian Parliament या फिर assemblies में काम होता है, कुछ और इक questions हैं नीचे में, आप इसको भी कर लो, observation as a method of data collection has some features, इसका जो देखो, इसक में सारे survey को कराया, तो फिर मैं आपको features भी बताऊंगा, आगे चलते हैं, आफी चाहूंगा स्क्रीन के लिए, अगला point है, case method, okay, तो case method क्या होता है, मैं थोड़ा सा, तो अब बात कर लेते हैं, case method के बारे में, case method of study is borrowed from medical science, just like a patient, the case is intensively studied so as to diagnose and then prescribe a remedy, ठीक है ना, तो case method का ज बॉरो किया गया है, जस तरीके से medical science में हम लोग किसी एक patient को, के case को समझने के लिए उसको diagnose करते हैं, और फिर उसको, जो है, remedy prescribe करते हैं, उसी तरीके से, इस method में भी हम लोग किसी एक case को, जो की previously उन सेम चीजों के उपर किया गया होगा, उसको, उसको basis बना करके, उसके उ remedial measures, तो किसी एक firm, किसी एक unit को study बहुत ही intensively किया जाता है, ताकि वहाँ पर जो भी problems है, जो भी differences है, जो भी specialities है, उसको find out करके, उनको जो है remedial measures suggest किये जा सके, it is an in-depth intensive study of the unit of problem under study, it is a comprehensive study of a firm और an industry, तो किसी भी industry और किसी भी firm का जो है, एक comprehensive study होता है, और a social group, और an episode, और an incident और a progress, और a program, और an institution, और any other social unit, तो यह वो सारे नाम है, यह वो सारे चीज़ें हैं, जिसके उपर जो है, case method का इस्तिमाल किया जाता है, ताकि वहाँ भी problems है, जो भी differences है, जो भी उनके specialities है, उसके उपर एक तरीके से काम करके, research करके, जो है, उनको remedial measures suggest किये जा सकें, और उनके according जो है, वो लोग काम करते हैं, उसके बाद एक definition देखो है, according to PV Young, a comprehensive study of social unit, be that unit a person, अब यह जो वह unit है, पहली बात तो आप यहाँ पे comprehensive study कर रहा हो किसी social unit का, अब वो जो है, कोई वैक्ती हो सकता है, कोई social institution होता है, कोई district हो सकता है, पर कोई community हो सकती है, उसे हम से एक है, a case study aims at studying everything from everything about something rather than something about everything, है ना, case study जो है, एक तरीके से काम किसी तरीके से करता है, यह किसी एक topic के बारे में सारी कि सारी जानकारी लेने की कोशिश करता है, ना कि वो थोड़ी सी जानकारी लेता है, किसी एक topic के बारे में, है ना, बहुत सरी चीजों के बारे में complex factors involved in a given situation as so as to identify casual factors operating in it. तो यह complex factors को एक्जामीन करता है ताकि उसके अंदर जो casual factors है उसको वो identify कर सेके और उसके according जो है वो operate कर सके है ना? The case study describes a case in terms of peculiarities, typical or extreme features. It also helps to secure a fund from the information about the unit under study. It is a most valuable method of study for diagnostic therapeutic purpose ठीक है ना? So therapeutic purpose में इसका इस्तमाल बहुत ज्यादा होता है आप इसके जरीए जो है fund इकटा कर सकते हो इन research के जरीए आपको जो है funds भी बहुत असानी से मिल जाता है secure कर सकते हो और यह जो research होता है बहुत होता है बहुत होता है अगला point है experimental method इसको कर लेते हैं यहां पर experiment करने की बात की जा रही है So experimentation is the basic tool of the physical science like physics, chemistry for establishing cause and effect relationship for verifying interferences तो आपको पता है experiment हम लोग सबसे आदा जो है chemistry और physics में करते हैं जब हम class 9-10 में हुआ करते हैं तो इस time पर physics जब में पढ़ा जाता था तो लैब में जाकर के जो है आपको चीजों को समझना होता था chemistry में आपको जो है different formulas होते थे different acids के basis के alkalines के तो इनका एक तरीके से जो है हम लोग इसके उपर experiment करते थे की इसको ऐसे करेंगे तो वो red हो जाएगा blue हो जाएगा green हो जाएगा जो भी है ना तो मुझे exactly तो अभी कुछ याद नहीं है बढ़ हम लोगों नहीं सारी चीज़े पड़ी है हमारे ताइम पर lab नहीं हुआ करता था हमारे स्कूलों में बट हमने लाइक टीवी में वगरा में हर जगा पर दिखा हुआ है कि वहां पर experiment किया जाता है चीजों के ऊपर कुछ ना कुछ तरीके से changes करके उसके उपर experiment किया जाता है so this method is the same हाना यहां पर भी आप experiment करने की कोशिश करोगे however, it is now also used in social science like psychology आप social science पर भी experimental method का इस्तमाल किया जाने लागा जैसे कि psychology हो गया, sociology हो गया experimentation is a research process used to observe cause and effect relationship under controlled condition sociology, experimentation, research होता है इस process को observe करने के लिए cause and effect relationship को observe करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है जहां पर conditions होता है, वो controlled होता है मतलब आप उसको control करते हो in other words, it aims at studying the effect of an independent variable on a dependent variable ठीक इन other words में अगर बात करें तो यह जो है एक independent variable का effect जो है dependent variable के उपर क्या होगा उसको study करने के लिए जो है इसका इस्तमाल किया जाता है by keeping the other interdependent variable constant through some type of control है ना, यहां पर देखो दो चीजों के बारे में बात की जा रही है, एक independent variable और dependent variable तो independent variable का काम किस तरीके का होगा dependent variable के ऊपर बल्क और बाकी सारे जो interdependent variables में सको constant रखना है, fixed रखना है, सिरफ इन दोनों के बारे में ही बात हो रही है तो इन दोनों को हम experiment करेंगे तो फिर हमें पता चल पाएगा कि इसका cause and effect relationship क्या है इन experimentation, the researcher can manipulate the independent variable and measure its effect on the dependent variable तो experimentation में क्या होता है, जो researcher होता है, वो manipulate कर सकता है independent variable को और उसका इस्तेमाल dependent variable के ऊपर किस तरीके से उसका असर पड़ेगा, उसके बारे में वो पता कर सकता है यहां पर देखो features बताया है, मैंने कहा था कि मैं जब भी detail में किसी topic के बारे में बात करूंगा, तो फिर मैं features बताऊंगा, अदर्वाइस यह features जो आप study कर सकते हो, पढ़ सकते हो, ठीक है न, मैं फ्रॉदर के लिए रूख जा रहा हूं, आप इसको चाहोते एक बार read out कर फिर आगे बढ़ते हैं, जितना मैना भी बताया है आपको इस experiment method के बारे में, अगर आप इतना exam में लिख देते हो, that would be more than enough, ठीक है, क्योंकि 5-6 methods है, उन 6 methods को आपको cover करना है, अब आजाती यह बात historical method के उपर, okay, so when research is conducted on the basis of historical data, जब आप historical data के उपर किसी तरह का research कर रहे ह तो, the researcher is said to have followed the historical approach, तो इस case में आपने historical approach के इस्तमाल किया है, historical method के इस्तमाल किया है, है न, आपको research करना है, लेकिन जो आपका data है, वो बहुत ही पुराना है, बहुत ही like recent का नहीं है, तो उसे हम कहेंगे historical approach, to some extent, all research is historical in nature, कुछ extent में अगर देखा जाए, तो सारे के सारे research हो होते हैं, but to a very large extent, research depends on the observations, data recorded in the past, लेकिन अगर देखा जाए, तो बहुत ही बड़े स्तर पे जो है, जो data आप भी खटा कर रहे हो, है न, जो observation के थूरू या फिर जो previous data रिखटा किये हैं, उसके business पे वो काम होता है, ना कि एक्तम ही historical data होता है, उसके उपर, historical data के इस्तमाल हो लिक्स, documents और chronological data can conveniently be investigated by following this method, तो यहां पर जो भी problems आपके historical records में आ रही हैं, जो भी आपको problems हो रही हैं, उनका इस्तमाल, उनको solve करने के लिए, आप जो है, historical records का इस्तमाल कर सकते हो, documents का इस्तमाल कर सकते हो, और chronological data का इस्तमाल कर सकते हो, बहुत ही जिसको investigation करने के बाद, आप जो है, अपने problems को solve कर सकते हो, with the help of this historical method, historical research depends on past observations or data and hence is non-repetitive, okay, therefore it is only a post-factor analysis, तो यह तरह का post-factor analysis होता है, मुदलब किसी चीज़ के घड़ जाने के बाद, जो analysis किया जाता है, उसे हम post-facto कहेंगे, however, historians, philosophers, social psychiatrists, literary men, as well as social scientists use the historical method, तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों के बारे में बताया गिया है, जो कि historical approach, historical method का इस्तमाल करते हैं, जैसे कि historians हो गया, philosophers हो गया, social psychiatrists हो गया, literary men हो गया और जो social scientists होते हैं, वो भी historical approach का इस्तमाल करते हैं, historical research is the critical investigation of events, developments, experiments of the past, historical research जो होता है, critical investigation होता है किन चीज़ों का? events का, developments का जो experience किये जाते हैं पास्ट में उन सब चीजों का जो एक तरीके से ये एक investigation, critical investigation होता है. देखके, careful weightage of the evidence of the validity of source of information of the past and the repetition of the evidence. है ना, जो information होगा ये past के हैं, तो बहुत जादा ये सही होने चाहिए, like इनकी validity अची होने चाहिए, इस तरह की चीज़े, the historical method also called historiography, differs from other methods in its rather elusive subject matter, that is the past. जो historical method होता है, जिससे हम historiography भी कहते हैं, इस case में ये जो है defer करता है बागी सारे methods के मुकाबले, जी, तो historical method इसको कहा जा रहा है, सादे सादे इसको historiography भी कहा जा रहा है, because ये जो है तरीके से defer करता है भागी सारे methods के मुकाबले, क्योंकि ये जो है थोड़ा सा elusive है, मतलब यहाँ पर past की बात होती है, okay, so यह हमारा topic था historical method, इसके बारे में और पी कुछ चीज़े हैं, अब अगर चाहो तो इसको study कर सकते हो, but आप जितना मैंने बताया है, अगर उतना examination में लिख देते हो, that's more than enough, ठीक है, अब बात कर लेते हैं comparative और आखरी method की, जो की important है, तो comparative method नाम साब को समझ में आ रहा कि यहाँ पर comparison करने की बात की जा रही है, right, आप देखो क्या लिखा हुआ है, the comparative method is usually frequently called evolutionary or genetic method, इसको हम evolutionary या फिर genetic method भी बोलते हैं, the term comparative method has came about in his way, in this way, some sciences have long been known as comparative sciences, कुछ sciences को comparative sciences बोलायाता था previous time में, तो उसी तरह, वहीं से जो है यह नाम जो है, वो आया है, तेसी के देखो comparative philosophy हो गया, philology हो गया, comparative anatomy हो गया, comparative physiology हो गया, comparative psychology हो गया, इन सारी चीजों से ही जो है, comparative method या फिर comparative approach जो है यहां से निकल करके आया है, बट इसका और भी नाम है, जैसे की evolutionary और genetic method, okay, now the method of these sciences came as to subscribe as a comparative method, as abridged expression for the method of the comparative sciences, मतलब यहाँ पर एक method है, जो की comparative sciences के ऊपर बात करता है, that is why it is known as comparative method, when the method of the most comparative sciences came to be directed more or more to the determination of evolutionary sequences, it came to be described as the evolutionary method, जब आप इस comparative method का इस्तमाल जो है, डिरेकली बार बार जो है, आप इसका इस्तमाल करते हो, determination करने के लिए evolutionary sequence में, तो इसे हम evolutionary method कहते हैं, देखो, comparative science, अब देखो, आपने जब इस time compare किया, तो कुछ एक product निकला, अगले साल आप फिर से compare करोगे, कुछ और product निकलेगा, फिर उसका अगले साल करोगे, तो कुछ और product निकलेगा, तो जो development हो रहा है, इसी को हम evaluation के बारे में समझेंगे, evaluation के तरह समझेंगे, तो ये एक तरह से evolutionary sequence भी determine करता है, that is why it is also known as evolutionary method, okay, माफिचाओंगा, the origin and the development of human beings and their customs, their institutions, their innovations and the stages of their evaluation have to be traced and established, तो किस तरीके से human संसार में आया, उनका क्या custom था, उनके क्या institutions थे, क्या क्या innovations समय समय के हुई है, ये सारी चीज़े जो है, established की जाती है, with the help of comparative study, the scientific method by which such developments are traced is known as genetic method, तो जो scientific method जिसके जरीए इन सारे developments को trace किया जा सकता है, उसे हम कहेंगे genitive method, और इसे ही हम evaluationary method भी कहेंगे, क्योंकि ये समय के साथ जो है, धीरे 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 करके, बदलता है, ठीक है, the science which appears to have been the first to employ the evolutionary method is comparative philology, philology, तो वो science जो कि सबसे पहले एक तरीके से employ करता है, इस idea को evaluationary method का, जो कि comparative philology का, उसे हम कहेंगे comparative philology, इसका इस्तमाल किया जाता है, इसको employ किया जाता है, इसको इसको इस्तमाल किया जाता है, जो different languages है, उनके existence के बारे में compare करने के लिए, जो है इस्तमाल किया जाता है, to trace the history of their evaluation in the light of such similarities, differences as the comparison disclosed, Darwin's famous work, Origin of Species, is the classic application of the evolutionary method in the comparative anatomy, है ना, तो comparative anatomy में, Darwin का जो work था, जिसे हमें origin of species के नाम से जानता है, यह एक classic application था, evaluationary method का, जिसके बारे में आज भी हम पढ़ते हैं, ठीक है ना, तो यह बात होगी comparative study की, comparative method की, तो आई होप कि आपको यह lecture काफी पसंद आओगा, मैंने यहाँ पर तक्रीपन हर एक method को cover करने की कोशिच की है, अगर आपको समझ में आ है, तो प्लीज इस वीडियो को like कीजेगा, comment करके बताईए आपको यह वीडियो कैसा लगा, और इसको share कीजी ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, अपने friends के साथ, ताकि वो जो है, इनको देख करके वो भी beneficial हो सके, और उनका यह वी exam जो है वो बहतर हो, ठीक है ना, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखो, बाई!